धान की फसल में ब्राउन प्लांट हॉपर का अटैक सितंबर महीने से स्टार्ट होता है और इसका अटैक अक्टूबर तक बहुत ज़्यादा रहता है। इस ब्राउन प्लांट हॉपर का जीवन चक्र लगभग 20 से 25 दिन का होता है। इसलिए अगर इस भूरे तेले का अटैक हमारी फसलों में हो जाता है तो ये फसल को बहुत ज़्यादा नुकसान करता है। भूरे तेले की पहचान के लिए सबसे पहले हमें ये देखना है कि धान के तने पर मच्छर जैसा कीट चिपका तो नहीं है। अगर एक दो कीट हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर तीन चार कीट से ज़्यादा दिखाई देते हैं तो फिर सबसे पहले हमें खेत से पानी को सुखा देना है, खेत को थोड़ी हवा लगवानी है। यूरिया तो वैसे भी इस समय तक हम बंद कर देते हैं, तो इन सब चीज़ों को करने से ये कीट आगे जल्दी बढ़ेगा नहीं, क्योंकि ये कीट जो धान का तना होता है और पत्तियां होती है उसका रस चूसता है, जिससे धान के खेत में आपने कहीं कहीं देखा होगा कि पौधे पीले सूखे हुए दिखाई देते हैं। इसलिए इस ब्राउन प्लांट हॉपर के लक्षण दिखाई देते ही।
जो अभी तक का सबसे बेस्ट टेक्निकल है पाइमेट्रोजाइन, तो इसका स्प्रे करवा देना है। धन्यवाद।